हेलो दोस्तों, मैं Apoorva Pathak Saraswat Classes में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो अभी तक हम पढ़ रहे थे synonym एंटोनिम, जिसके हम तीन पार्ट कर चुके हैं। आज हम उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए फोर्थ पार्ट करेंगे। तो जैसा कि हम पिछले क्लास में कर रहे थे, हम रिवीजन से स्टार्ट करते हैं हर क्लास को, तो आज भी हम जो क्लास है हमारी रिवीजन से स्टार्ट करेंगे। तो ज़्यादा देर नहीं करते हुए मैं वर्ड्स पे आती हूँ। तो पहला जो आपका वर्ड है वो है ब्लेमिश। ये हम पिछली क्लास के वर्ड्स को रिवाइज करके फिर कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। तो ब्लेमिश का मतलब होता है दाग, स्टेन। कैसे याद किया था कि ब्लेम कर रहा था ना डॉक्टर आपको, आपके पिंपल हो गए कि आप अच्छा खाना नहीं खा रहे हो, है ना, तो ब्लेमिश हो गया। स्टेन होना, डोंट, दांत पीस रहे थे तो डोंट से डिस्करेज करना। कोमोडियस, कमोड से याद किया था, कन्वीनियंट होना। ब्लीक से ब्लैक याद किया था, डार्क। कैप्टिविटी, कैप्ट कर लिया प्रिजन में, है ना, तो इम्प्रिजनमेंट कर दिया, बांध दिया। एविडेंट, एविडेंट प्रूफ होना, किसी चीज़ का सबूत होना। सेसेशन हमने किया था पार्लियामेंट से याद किया था, उनके बीच का पॉज, ठीक है। लग्जरियंट, लग्जरियंट का मतलब अपन ने कैसे याद किया था, अंबानी से याद किया था, बहुत सारे अमाउंट में होना, प्रोफिस। मल्टीट्यूड, मल्टीट्यूड का मतलब मल्टीपल लोग, क्राउड, ठीक है। न्यूमरस, न्यूमरस मतलब बहुत सारे नंबर, ये भी हो गया बहुत सारा होना। इक्विवोकल, इक्विटी से याद किया था, share market, uncertain. Meritorious, admirable, merit में आते हैं तो सब आपको, आपकी तारीफ करते हैं, आपको एडमायर करते हैं। हेरेटिक, जो हर धर्म को मान रहा है, सेक्युलरिस्ट। इंजीनियस, इंजीनियस यानी जीनियस से याद किया था हमने, डेक्स्ट, स्किल्ड पर्सन है, कुशल है। नोविस, नोविस यानी नया, beginner. Okay. Hapless, hapless happy, less happy हो गया क्योंकि उसकी किस्मत खराब है, ऐसे बैठ रहा था, ऐसे याद किया था हमने ना। चेस्ट है, प्योर चेस्ट होगा तो आप अच्छे से हेल्दी रहोगे, है ना, तो प्योर रहा था। हाउटी, हाउटी मतलब अपना हवा बनाना, अपनी एरोगेंसी दिखाना, घमंड दिखाना, वो हाउटी ऐसे याद किया था। मिरेक्युलस, शानदार काम करना। लिस्टलेस, लिस्टलेस मतलब लिस्ट नहीं बना रहा तो वैसे याद किया था, लेजी। और आगे हमने क्या देखा, मेलोडियस, मेलोडियस यानी म्यूजिकल, मेलोडी, स्वीट होना, म्यूजिकल होना, वैसे। ब्लेमिश, स्टेन पढ़ के आ रहे हैं। एनकम्ब्रेंस, इनकम में ब्रेक लग गया तो क्या हो गया, ऑब्स्टेकल आ गया, ठीक है, बाधा आ जाना। फैब्रिकेट, फैब्रिक बनाते हैं तो कंस्ट्रक्ट करना, सॉरी। कैलमनी, कैलमनी मतलब काला मनी, किसी पर लांछन लगाना, डिफेमेशन, इस तरह से याद किया था। ओके, तो ये कुछ वर्ड्स थे पिछले। अब हम आते हैं आज के नेक्स्ट वर्ड पे। तो पहला क्या वर्ड है हमारा, ल्यूर। हम पहले अल्यूर पढ़ के आ रहे हैं, वही ल्यूर है। ल्यूर का मतलब, ल्यूर एक वर्ब है और अल्यूर एक नाउन है। वो आपको जब ग्रामर पढ़ाएंगे तब आपको समझ आएगा नाउन और वर्ब के बीच का अंतर। यहाँ पर अगर हम करेंगे तो बहुत लंबी क्लास हो जाएगी। ओके, तो ल्यूर का मतलब होता है अट्रैक्ट। सेम वही हम फर्स्ट क्लास में पढ़ा था हमने कि अले ले ले करते हैं बच्चों को, बच्चों को देखते हैं हम अले ले करने का मन होता है क्योंकि वो अट्रैक्टिव लगते हैं, तो अट्रैक्ट करना। तो इसके सिनोनिम हमने क्या पढ़े थे? एंटाइस, टेम्प्ट, इंड्यूस, ये सब इसके क्या हो गए सिनोनिम। और एंटोनिम क्या हो गए? रिपेल, डिसुएड, कंफ्यूट, थ्रेटन, ये सब इसके एंटोनिम हो गए। ये वर्ड जो मैं आपको बता रही हूँ सिनोनिम्स, ये सब आपके आगे और क्लास में आ जाएंगे तो वहाँ पर आपको सही से एक्सप्लेन कर दूंगी, ठीक है। अभी आपको एक बार ताकि आप गो थ्रू कर लो इनसे, ठीक है। ओके, तो क्या वर्ड पढ़ा? ल्यूर। ल्यूर का मतलब हो गया अट्रैक्ट। ओके, नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिराइड। डिराइड का मतलब होता है किसी की मजाक उड़ाना, ठीक है। क्या होता है? मजाक उड़ाना। आप कैसे याद करेंगे? जनरली आपने देखा होगा जब लड़कियां राइड करती है, लड़कियां ड्राइव करती है तो सब उस उनकी मजाक उड़ाते हैं। तो डिराइड से हम क्या याद, राइड से हम याद कर लेंगे डिराइड, और मजाक राइड कर लड़कियां चलाती है तो हम क्या कर लेंगे? मजाक उड़ाना, ठीक है। तो डिराइड का मतलब हो गया मजाक उड़ाना। इसके सिनोनिम हो गए मॉक करना, टॉन्ट मारना, रिडिक्यूल करना, जीर करना, और एक और हम कर सकते हैं ट्रोल करना। बहुत ट्रोल वर्ड आप सब जानते हो, बहुत सुनते हैं ट्रोल करना, तो इसी का सिनोनिम हो गया ट्रोल करना। एंटोनिम क्या हो गए? इंस्पायर करना, एनकरेज करना, स्टिमुलेट करना, कंफर्ट करना, ठीक है। कंफर्ट कर देना इसका अपोजिट ऑब्वियसली, मजाक उड़ाना और किसी को कंफर्टेबल बनाना कि नहीं नहीं तुम कर सकते हो, है ना। तो ये इसके हो गए एंटोनिम्स, ठीक है। तो डिराइड का मतलब हमने क्या पढ़ा? मजाक उड़ाना, मॉक करना। और पिछला वर्ड जो हमने पढ़ा था वो था ल्यूर। ल्यूर का मतलब क्या था? अट्रैक्ट करना। ओके, तो नेक्स्ट वर्ड पे चलती हूँ। नेक्स्ट वर्ड है आपका फोर रनर। क्या है? Fore runner. अब देखो जहाँ पे भी एफ ओ आर ई लिखा है उस फोर का मतलब होता है पहले, पहले, है ना, पूर्व बेसिकली, ठीक है। तो जब भी फोर कहीं पे भी आए तो आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हो बेस वर्ड की तरह। तो फोर रनर का मतलब होता है पहले आने वाला, आपके पूर्वज। फोर रनर का मतलब होता है पूर्वज, एंसेस्टर्स इसका एक सिनोनिम है। तो क्या क्या सिनोनिम हो गए? प्रीकर्सर, प्रेडेसर्स, एंसेस्टर, पायनीर, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। और एंटोनिम क्या हो जाएंगे? ऑब्वियसली जो बाद में बाद में आएंगे वो एंटोनिम हो जाएंगे। जैसे ना उत्तराधिकारी और पूर्वज, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएंगे? उत्तराधिकारी, डेसेंडेंट, फॉलोवर, एयर, सक्सेसर, ये सब क्या हो गए इसके एंटोनिम। इसका मतलब होता है, एयर का मतलब हो जाता है।
आपका उत्तराधिकारी, ठीक है। तो क्या वर्ड पढ़ लिया? फोर रनर, जिसका मतलब होता है पूर्वज, ठीक। और पिछले क्या वर्ड पढ़े थे? ल्यूर। ल्यूर मतलब अट्रैक्ट करना, डिराइड यानी मॉक करना, मजाक उड़ाना, ठीक। ओके, तो नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं जो है कैविटी। खूब बचपन में चॉकलेट खाई और कैविटी करवाई होगी ना अपने दांतों में, तो कैविटी बहुत ज़्यादा वैसे मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। होल हो जाना, आपके दांत में जो होल होता है ना उसको बोलते हैं कैविटी। तो कैविटी का मतलब होता है होल, ठीक है। होल यानी खड्डा, छेद, ठीक। और इसके सिनोनिम क्या होते हैं? डेप्थ, खड्डा डेप्थ में होता है ना, अंदर तक। डिप्रेशन, होल, अपर्चर, ये सब इसके क्या हो गए? सिनोनिम। एंटोनिम क्या हो गए? एलिवेशन, प्रोजेक्शन, माउंट, हाइट। नीचे तक होना, डेप्थ, हाइट में होना इसका अपोजिट हो जाएगा, ठीक है, सिंपल। तो कैविटी और कुछ वर्ड्स हमने क्या पढ़ लिए? डिराइड। डिराइड मतलब मॉक करना, मजाक उड़ाना। ल्यूर यानी अट्रैक्ट करना। फोर रनर जो पहले आने वाला, प्रीकर्सर, एंसेस्टर, ये सब इसके क्या हो गए? सिनोनिम्स हो गए। ओके, तो नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? डेफिशिएंट। कहते हैं ना बॉडी में मेरे इस चीज़ की डेफिशिएंसी हो गई। डेफिशिएंसी का मतलब होता है कमी हो जाना किसी की, किसी चीज़ की कमी हो जाना, ठीक है। तो उससे हम याद कर सकते हैं डेफिशिएंट यानी कमी। इसके सिनोनिम क्या होगा? स्कैंटी, इनएडिक्वेट। एडिक्वेट का मतलब होता है एडिक्वेट अमाउंट में चीज़ होना, बहुत सारा होना, है ना। हमने और भी कई जगह एडिक्वेट पढ़ा है, पिछले कुछ क्लासेस में हम करके आए, तो वहाँ से आप और इसको याद करना। इनएडिक्वेट हो जाएगा कमी हो जाना। लैकिंग कमी होना। वांटिंग कमी है तभी तो मांग रहे हैं, वांट कर रहे हैं, चाह रहे हैं, है ना, वांटिंग, ये सब सिनोनिम। और एंटोनिम हो गया एडिक्वेट, ऑब्वियसली एम्पल यानी बहुत अमाउंट में होना, sufficient, abundant, abundant, profuse, profuse P R O F U S C, ये वर्ड हमने पढ़ा था, कहाँ पर पढ़ा था? लग्जरियंट में, है ना। लग्जरियंट हम वर्ड पढ़े थे। आप सब मुझे लग्जरियंट का मतलब बताना, उसके जो सिनोनिम आपने पढ़े थे तीन चार, वो सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ओके। ये आपका होमवर्क है। तो डेफिशिएंट का मतलब हो गया स्कैंटी, कमी होना। और कुछ वर्ड्स हमने क्या पढ़े? फोर रनर, पूर्वज, एंसेस्टर, डिराइड, डिराइड यानी मॉक करना, मजाक उड़ाना, ओके। नेक्स्ट वर्ड क्या है? एम्ब्रेस। एम्ब्रेस मतलब गले लगाना, एक्सेप्ट करना किसी चीज को, एम्ब्रेस। तो अब देखो कैसे याद कर सकते हैं। ब्रेस से हम क्या बना लेंगे? ब्रेसलेट, ठीक है। और वही ब्रेसलेट अगर आपका गोल्ड का हो जाए तो क्या आप उसको कभी छोड़ोगे? हमेशा क्या करोगे? चिपका के रखोगे। तो उससे हमने क्या याद करा? चिपका कर रखना, गले लगा कर रखना, ये हो गया एम्ब्रेस का मतलब। इसके कुछ सिनोनिम क्या है? क्लिंच।
क्लिंच, हक करना, अडॉप्ट करना, कैरेस। आप सब बताइएगा कैरेस के सिनोनिम्स हम पढ़ के आ रहे हैं पहले, तो कैरेस का क्या मतलब होता है? सॉरी, ओके। और इसके एंटोनिम हो गए रिजेक्ट करना, अभी तक तो एक्सेप्ट कर रहे थे, नेग्लेक्ट, शन, स्लाइट, ये सब इसके क्या हो गए एंटोनिम। कुछ वर्ड्स हमने जो पढ़े वो क्या है? डेफिशिएंट, डेफिशिएंट कमी हो जाना, फोर रनर पूर्वज, डिराइड यानी मॉक करना। ओके, तो एम्ब्रेस का मतलब क्या हो गया? चिपका के रखना, हग करना, लाड दुलार करना, केयरेस का मतलब था। वो हमने फर्स्ट या सेकंड क्लास में पढ़ा होगा शायद कहीं पे, जिसमें वो संजय दत्त गले लगा रहे थे, एम बी मुन्ना भाई एम बी बी एस वाला हमने लर्न किया था। उसके कुछ सिनोनिम आप मुझे कमेंट में बताओगे। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा एग्जेम्प्ट। एग्जेम्प्ट का मतलब होता है किसी चीज़ से किसी को मुक्ति दिला देना, छोड़ देना, है ना, छुटकारा। जैसे आप एसएससी का कोई एग्ज़ाम देते हैं या फिर कोई भी जो एग्ज़ाम देते हैं तो उसके अंदर जो महिलाओं को छूट होती है तो कहते हैं ना she they are exempted for from this. तो एग्जेम्प्ट का मतलब होता है छूट देना किसी चीज़ से, है ना, फ्री करना। अब देखो एग्जाम का मतलब होता है रिलीज करना। अब इसको याद करने के लिए हम कर सकते हैं, बाकी इसका मतलब नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव में ही इसको याद करते हैं हम। कि क्लास के अंदर आप एग्ज़ाम दे रहे होते हो, चीटिंग करते हुए पकड़े जाते हो, तो आपको क्लास से टीचर क्या कहता है, गेट आउट, है ना, आउट। एग्जाम, एग्ज़ाम से हमने एग्जाम याद किया, निकाल देना, क्लास से बाहर निकाल देना, रिलीज़ कर दिया आपको, क्लास से रिलीज़ कर दिया, ठीक है। बाकी ये वर्ड एक पॉजिटिव वर्ड है, माफ़ कर देना, ये है। इसके सिनोनिम हो गए रिलीज, एक्सक्यूज, एक्सक्लूड कर देना, निकाल देना, अब्जॉल्व यानी माफ़ कर देना, ये वर्ड भी हम पढ़ चुके हैं। अब तो मैटर सॉल्व कर दो, अब तो माफ़ कर दो, ऐसे पढ़ा था हमने। और इसके एंटोनिम हो गए कन्फाइन, होल्ड, रिटार्ड, एनफोर्स, ये सब क्या हो गए इसके एंटोनिम हो गए। तो क्या वर्ड पढ़ लिया हमने? एम्ब्रेस, ब्रेसलेट से याद किया, हग करके रखना, फोर रनर पहला, फोर का मतलब पहले, पहले पूर्वज आ गए हमारे, है ना। डिराइड, डिराइड का मतलब मॉक करना, ठीक है। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा लेसिट्यूड। लेसिट्यूड का मतलब होता है टायर्ड, थक गया, है ना। अब देखो आप और आपके भाई दोनों कहीं बाहर से आते हो, है ना, दो भाई बहन बाहर से आते हैं, तो घर में लस्सी रखी हुई है, थक गए, अब मम्मी बोल रही लस्सी पी लो, तो कैसे लड़ते हो आप? तू लेके आ मैं थक गया, तू लेके आ मैं थक गई। तो लस्सी से हम लेसिट्यूड याद कर लेंगे और थक गए से फिर इसका मतलब हो गया टायर्ड। तो लेसिट्यूड का मतलब हो गया टायर्ड, ठीक है, लस्सी से लेसिट्यूड और मैं थक गया से I am tired, लस्सी तू लेके आ I am tired, tired से थक जाना, ठीक है। तो लेसिट्यूड का मतलब हो गया थक जाना, टायर्ड। सिनोनिम हो गया लैंगर, टायर्डनेस, वियरीनेस, लेथार्जी, आलस, ठीक है। एंटोनिम क्या हो गए इसका? आलस का एक और मैंने लेजी का आपको बताया था, लिस्टलेस, है ना, वो भी इसके सिनोनिम में हम ऐड कर सकते हैं। वाइवेसिटी, एजिलिटी, एजिलिटी यानी जल्दी जल्दी करना, ठीक है। I think आपको ये दिख नहीं रहा होगा क्लियर, मैं थोड़ा सा ऊपर कर देती हूँ। ओके, एजिलिटी, एनिमेट, लाइवली, ये सब हो गए इसके एंटोनिम, ठीक है। तो लेसिट्यूड का मतलब हमने क्या पढ़ लिया? टायर्डनेस होना, ठीक। और कुछ वर्ड्स क्या थे? एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट का मतलब निकाल देना, रिलीज कर देना, अब्जॉल्व, ये सब इसके सिनोनिम हो गए। फोर रनर, प्रिकर्सर, एंसेस्टर, डिराइड यानी मॉक करना, रिडिक्यूल करना, ये सब हो गए इसके सिनोनिम्स। नेक्स्ट स्पेलिंग है हमारी नलीफाई। नलीफाई का मतलब होता है कैंसिल कर देना, ठीक है, कैंसिल कर देना किसी चीज़ को। तो हम नलीफाई को नल एंड वॉइड से याद कर सकते हैं। नल एंड वॉइड क्या होता है? एकदम ख़त्म कर दिया, कुछ मतलब नहीं है, नल एंड वॉइड कर दिया, इस चीज़ को कैंसिल कर दिया। नल एंड वॉइड बहुत सुनते हो ना, इसीलिए नल से नलीफाई कनेक्ट कर सकते हो, इसलिए नल एंड वॉइड मैंने लगाया है। और इसका मतलब पोपटलाल बोलते हैं ना, कैंसल कैंसल कैंसल, ठीक है, तो कैंसल इसका हो गया मतलब। और नल, नल एंड वॉइड से हम याद कर रहे हैं नलीफाई। इसके सिनोनिम क्या हो गए? कैंसल, एनुअल, ऑब्लिटरेट। ऑब्लिटरेट आप बहुत वर्ड सुनोगे, रिमूव कर देना, मिटा देना, ये ध्यान रखना। इनवैलिडेट कर देना, एक सिनोनिम ये हो गया। और एंटोनिम क्या हो गया? कंफर्म, अभी तक तो कैंसिल कर रहे थे। अपहोल्ड करना, एम्पावर करना, एंडोर्स करना, एक्सेप्ट करना, ठीक है, ये सब हो गए इसके एंटोनिम। तो नलीफाई का मतलब क्या हो गया? कैंसल कैंसल कैंसल, नहीं भूलोगे ना? ओके, तो क्या वर्ड पढ़े थे? लेसिट्यूड, लस्सी तूला, I am tired, है ना, मैंने ज़्यादा काम किया, मैं ज़्यादा चला हूँ, तो लेसिट्यूड से टायर्डनेस। एग्जेम्प्ट यानी रिलीज कर देना, डेफिशिएंट, डेफिशिएंसी हो जाना, कैविटी, कैविटी मतलब होल। ओके, नेक्स्ट स्पेलिंग हमारी है इनक्यूजिटिव। इनक्यूजिटिव का मतलब होता है क्यूरियस, मतलब किसी चीज़ के लिए उत्सुक रहना, पूछ, अ, बहुत क्यूरियस है ना, इच्छुक होना किसी चीज़ के लिए, जागरूक।
तो इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? क्यूजिटिव से क्वेश्चन ले सकते हैं कि जब आप छोटे बच्चे होते हो तो बहुत क्यूरियस रहते हो ना हर चीज़ को जानने के लिए। तो जैसे ये बच्ची पूछ रही है अपनी मम्मी से, बहुत सवाल कर रही है, बहुत क्वेश्चन कर रही है, तो क्वेश्चन से इनक्यूजिटिव और बहुत क्वेश्चन करने से क्यूरियस होना है ना, जागरूक रहना। तो इसके सिनोनिम हो गए inquiring, curious, searching, studious. Studious का मतलब होता है बहुत ज़्यादा जो पढ़ने वाला होता है ना, वो पढ़ने वाला बच्चा, किताबी कीड़ा, स्टूडियस, ठीक है। और एंटोनिम हो गए डिस्ट्रैक्टेड, नेग्लिजेंट, कोई मतलब नहीं है नेग्लिजेंट वो तो, इनडिफरेंट, इम्पैसिव, ये हो गए इसके एंटोनिम। वर्ड क्या पढ़े हमने? इनक्यूजिटिव, इनक्यूजिटिव मतलब क्यूरियस, नलीफाई का मतलब कैंसिल, फोर रनर फिर से आ गया ये, फोर रनर, एंसेस्टर, लेसिट्यूड, लस्सी से हमने पढ़ लिया I am tired, tiredness. Okay, next spelling है मोमेंटस। मोमेंटस मतलब क्या हो गया? एक बहुत मेमोरेबल डे है ना, यादगार दिन, मोमेंट वाला, मोमेंट बन गया। जब वर्ल्ड कप जीती थी इंडिया तो हमारे लिए बहुत यादगार दिन था ना, मोमेंटफुल डे, ठीक है, मोमेंट बन गया। तो मोमेंटस से क्या हो गया? इवेंटफुल होना है ना, इवेंटफुल डे, इम्पॉर्टेंट डे, बहुत इम्पॉर्टेंट डे होना, बेसिकली महत्वपूर्ण, अति महत्वपूर्ण दिन, मोमेंटस। तो इसको कैसे याद कर सकते हैं? मोमेंट बन गया से मोमेंटस, और मोमेंट क्यों बन गया? क्योंकि एक इम्पॉर्टेंट दिन हो गया ये, वर्ल्ड कप जीत गई, जिस दिन इंडिया वर्ल्ड कप जीती हमारे लिए महत्वपूर्ण दिन हो गया, ठीक है। इसके सिनोनिम क्या हो गए? नोटेबल, नोट करने लायक, नोटेबल, इवेंटफुल, कॉन्सिक्वेंशियल, स्टायरिंग, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। और एंटोनिम ट्रिवियल, ट्रिवियल मतलब इम्पॉर्टेंट नहीं, इनसिग्निफिकेंट, देखो सिग्निफिकेंट का मतलब होता है इम्पॉर्टेंट, इनसिग्निफिकेंट का मतलब अनइम्पॉर्टेंट, कॉमन प्लेस, इमटीरियल, ये सब हो गए इसके एंटोनिम। तो मोमेंटस हमने पढ़ ही लिया। इनक्यूजिटिव मतलब क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बहुत क्यूरियस है। एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट मतलब रिलीज कर देना, मुक्त कर देना। डिराइड, डिराइड यानी मजाक उड़ाना। डिराइड तो अब याद ही हो जाना चाहिए, इतनी बार आ गया है। अगला वर्ड है अडहेरेंट। अडहेरेंट का क्या मतलब होता है? फॉलोवर। क्या होता है? फॉलोवर। अब हम कैसे कनेक्ट करेंगे अडहेरेंट को? धीरज से। ये धीरज है और ये धीरज कौन है पता है? शर्मा जी का बेटा। कौन है? शर्मा जी का बेटा। तो शर्मा जी का जो इंटेलिजेंट बेटा है तो सब क्या बोलते हैं अपने मम्मी पापा बेसिकली, देखो शर्मा जी का बेटा इतना इंटेलिजेंट है, इतना पढ़ता है, तुम भी पढ़ो, उसको फॉलो करो। तो धीरज से हो गया अडहेरेंट, फॉलो करने से क्या हो गया? फॉलोवर। इसके सिनोनिम क्या हो गए? फॉलोवर, डिसिपल, डिपेंडेंट, सपोर्टर, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। और एंटोनिम क्या हो गए? राइवल, एडवर्सरी, अपोनेंट, एंटागोनिस्ट, मतलब उसके एंटी होना। आप होते हो ना एंटी शर्मा जी के बेटे के कि क्यों पढ़ता है यार इतना, <laughs> वैसे। ओके, तो एडहेरेंट का मतलब हो गया फॉलोवर। कुछ वर्ड्स हमने क्या पढ़े पिछले? मोमेंटस, मोमेंटस मतलब इवेंटफुल डे। इनक्यूजिटिव बहुत क्वेश्चन करते हैं क्योंकि क्यूरियस है। कैविटी, कैविटी मतलब होल। लेसिट्यूड, लस्सी से याद किया था, टायर्ड। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा कॉन्शियस। कॉन्शियस आप सब जानते हो, सब कॉन्शियस रहते हो, अवेयर रहते हो। आपके दो तरीके के ब्रेन होते हैं, एक कॉन्शियस माइंड, एक सबकॉन्शियस माइंड। इस तरीके से आप याद कर सकते हो। कॉन्शियस यानी अवेयर, ठीक है। अवेयर हिंदी में मैं बोलूँ तो जागरूक, ठीक है। कॉन्शियस का मतलब हो गया अवेयर, अप्राइज्ड, नॉलेज, इन्फॉर्म्ड, ठीक है। तो ये हो गया अपने सिनोनिम। और एंटोनिम क्या हो गए? Unaware, ignorant, ignorant word, unfeeling, faint. Faint यानी होता है कमजोर, है ना, नॉट अवेयर, फेंट, ठीक। कुछ वर्ड्स क्या पढ़े हमने? अडहेरेंट, अडहेरेंट यानी फॉलोवर, मोमेंटस यानी इवेंटफुल, एम्ब्रेस, एम्ब्रेस यानी एक्सेप्ट कर लेना, हक कर लेना, लाड दुलार, हल्ली, नलीफाई, नलीफाई का मतलब हो गया कैंसिल, ठीक है। नेक्स्ट स्पेलिंग पे मैं आती हूँ। नेक्स्ट स्पेलिंग है आपकी फ्लरिश। फ्लरिश का मतलब होता है फलना फूलना, नरिश होना, फ्लरिश होना। फ्लरिश का मतलब फलना फूलना। तो इसको हम किससे कनेक्ट कर सकते हैं? फ्लावर से। किससे? फ्लावर से। फ्लावर तो सब जानते हो ना, फ्लावर से हम फ्लरिश याद कर सकते हैं। और फूल जो होते हैं वो फलते फूलते हैं, अच्छे खिलते हैं, है ना, उससे हम याद कर सकते हैं फलना फूलना। तो प्रॉस्पर हो गया इसका सिनोनिम। बार बार क्या हो जाता है भैया आपको, एक minute, okay sorry. Prosper, triumph, thrive, blossom. Blossom generally flower के लिए ही हम यूज करते हैं, फलना फूलना, ब्लॉसम। इसके एंटोनिम क्या होगा? डिके यानी सड़ना, कोलैप्स, विदर, डिटेरियोरेट, ये सब हो गए इसके एंटोनिम। फलना फूलना और ये सब हो गया बर्बाद होना, ठीक है। ओके, कुछ वर्ड्स हमने क्या पढ़े? कॉन्शियस, कॉन्शियस का मतलब अवेयर होना, जागरूक। इनक्यूजिटिव से क्यूरियस, अडहेरेंट से धीरज, फॉलोवर, कैविटी, होल होना। नेक्स्ट स्पेलिंग हमारी आ जाती है डिग्रेडेशन। डिग्रेडेशन, डिग्रेडेशन मतलब होता है डिग्र डिसग्रेस करना आपको आ, कैसे समझाऊं, डिसरिस्पेक्ट करना, ठीक है, अपमानित करना, डिग्रेडेशन, डिग्रेड कर दिया कि भाई डिग्रेड कर दिया, ठीक है, उस तरीके से याद कर सकते हैं। तो कैसे डिग्रेड से बन गया डिग्रेडेशन, डिग्रेड कर दिया यानी कि अपमानित कर दिया, तो डिसग्रेस। डिसऑनर, डिसऑनर कर दिया, ह्यूमिलिएट करना, ह्यूमिलिएशन, डिबेस, ये सब हो गए आपके सिनोनिम्स, ठीक है। एंटोनिम हो गए एग्जॉल्टेशन, प्रेज, ट्रायम्फेंट, ऑनर, ये सब हो गए आपके एंटोनिम्स। और कुछ वर्ड जो हमने पढ़े वो क्या थे? फ्लरिश, फ्लरिश यानी फलना फूलना, अडहेरेंट धीरज से याद किया, फॉलोवर, इंक्विजिटिव, इंक्विजिटिव मतलब क्यूरियस होना, लेसिट्यूड लस्सी से I am tired, है ना, ऐसे याद कर लिया। नेक्स्ट वर्ड है हमारा फ्रुजैलिटी। फ्रुजैलिटी का मतलब होता है कंजूस आदमी, ठीक है। अब इसको याद कैसे करेंगे? फोकट, कंजूस लोग जो होते हैं उनको क्या फोकट का चाहिए, सब फोकट का चाहिए, ठीक है। तो फोकट से हम याद करेंगे फ्रुजैलिटी या फ्रुगैलिटी, ऐसे बोल लो ज़्यादा याद रहेगा, फ्रुगैलिटी बोल लो ताकि आपको फोकट से आप एग्जैक्टली कनेक्ट कर पाओगे। तो क्या फोकट का चाहिए किसको? कंजूस लोगों को फोकट का चाहिए होता है, तो वैसे याद कर लेंगे फ्रुजैलिटी, फोकट से फ्रुजैलिटी और फोकट का चाहिए यानी कंजूस आदमी है, ठीक है। तो क्या हो गया? इकोनॉमिकल, प्रोविडेंस, थ्रिफ्ट, पार्सिमोनी, ये सब हो गए सिनोनिम, ठीक है। बोर तो हो जाते हो आप लोग क्लास में, I know, पर क्या करूँ, क्लास ही यही है, बोरिंग तो होती ही है। ओके, तो नेक्स्ट वन, नेक्स्ट क्या कर रहे हैं? Antonym, lavishness, extravagance, prodigality, improvidence, ये सब हो गए इनके एंटोनिम। लेविशनेस होना, बहुत होना, लेविश लाइफ जी रहे हैं, खूब पैसा है, पैसा बहुत है, कपिल शर्मा का डायलॉग सुना ना। ओके, तो क्या वर्ड पढ़ लिया हमने? डिग्रेडेशन, डिसऑनर करना, ह्यूमिलिएट करना, डिसरिस्पेक्ट करना, फ्लरिश, फ्लरिश यानी फलना फूलना, कॉन्शियस यानी अवेयर होना। नेक्स्ट स्पेलिंग है फ्लुएंट। फ्लुएंट तो आप पता ही है, फ्लुएंट इंग्लिश सब सीखना चाहते हैं, फ्लुएंट यानी फास्ट इंग्लिश। तो speak English fluently in thirty days, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। थर्टी डेज में आप कभी भी फ्लुएंट इंग्लिश नहीं सीख सकते हो। इंग्लिश भी एक लैंग्वेज है, उसको लैंग्वेज की तरह लोगे तभी आप उसको सीख सकते हो। हिंदी सीख गए थे क्या तीस दिन में? नहीं सीख सकते हैं ना, वैसा ही है, ठीक है।
तो सिनोनिम क्या हो गए इसके? फास्ट, स्मूथ, वॉल्यूबल, ग्लिब, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। एंटोनिम हो गए हेजिटेंट, स्लो, स्लगिश, होल्टिंग, ठीक है, ये सब हो गए इसके एंटोनिम। कुछ वर्ड्स हमने क्या पढ़े? फ्रुजैलिटी, फ्रुजैलिटी से हम क्या, फोकट का कंजूस आदमी। लेजिट्यूड, लेसिट्यूड मतलब टायर्ड। मोमेंटस यानी इवेंटफुल। तो नेक्स्ट स्पेलिंग है हमारी आउटरेज। आउटरेज मतलब बहुत एंगर वाला रिएक्शन देना, एकदम से एंगर वाला रिएक्शन। अब याद कैसे करेंगे कि हम रेज का मतलब होता है गुस्सा, ठीक है, गुस्सा, ये हमेशा याद रखना, रेज का मतलब होता है। कुछ हम बेस वर्ड्स याद करते हैं ना तो उससे हम काफ़ी सारी चीज़ों को सॉल्व कर पाते हैं। तो बीच बीच में मैं आपको जो वर्ड्स बता रही हूँ, जैसे फोर बताया एफ ओ आर ई, उसको भी याद रखिएगा, कभी आपके काम आएगा। पहला, पहले रेज मतलब गुस्सा। तो आउट, अगर आप बिना बताए मम्मी को घर से बाहर चले जाते हो तो मम्मी का कैसा भयंकर एंगर वाला रिएक्शन आता है, कैसा आता है? एंगर वाला रिएक्शन, गुस्से वाला रिएक्शन। तो आउटरेज का मतलब हो गया बहुत गुस्सा होना। इसके सिनोनिम क्या हो गए? Offence, maltreatment, assault, irreverent. Reverent का मतलब होता है रिस्पेक्ट, इररेवरेंट का मतलब हो गया डिसरिस्पेक्ट। एंटोनिम क्या हो गया इसके? प्रेज, फेवर, एस्टीम, रेवरेंस आ गया ना, रेवरेंस यानी रिस्पेक्टफुल। मैंने आपको पिछले कुछ क्लास में डिसरिस्पेक्ट का एक सिनोनिम समझाया था, है ना, किसी ट्रिक से, तो आप मुझे उसका कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आपको मैंने अभी तक दो होमवर्क दिए, ये तीसरा होमवर्क है, और सब कमेंट में बताइएगा मुझे, ताकि मुझे पता चले आप लोगों को लर्न कितना रह पा रहा है, ठीक है। ये हो गए इसके एंटोनिम। क्या वर्ड पढ़े? फ्लुएंट, फ्लुएंट यानी fast, frugality, economical, momentous, eventful. Next spelling है ऑस्टेंटेशन। ऑस्टेंटेशन प्रेजेंटेशन जैसा साउंड कर रहा है ना, तो ऑस्टेंटेशन का मतलब होता है शो ऑफ। ऑस्टेंटेशन को कैसे याद कर लेंगे? प्रेजेंटेशन से, प्रेजेंट करना, शो ऑफ करना। ऑस्टेंटेशन का मतलब शो ऑफ करना। स्पेशली किसका शो ऑफ करते हैं लोग? अपने पैसों का, अपनी लग्जरी का, ये सब। तो शो ऑफ करना ऑस्टेंटेशन का मतलब हो गया शो ऑफ करना। द प्रिटेन प्रिटेंशियस और showy display of wealth and luxury design to impress, है ना, इम्प्रेस करने के लिए शो ऑफ करते हैं ना लोग, आईफोन का फ़ोन लेके फिर फोटो खींचेंगे, है ना, सेल्फी, मिरर सेल्फी स्पेशली। तो वैसे शो ऑफ करना ऑस्टेंटेशन, दैट इज ऑस्टेंटेशन। इसके सिनोनिम हो गए display, pretension, vaunt, पॉम्पोसिटी, ठीक है, या एरोगेंसी, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। एंटोनिम हो गए मॉडेस्टी, कॉन्स्टेंट, डिफिडेंस, इकोनॉमी, ये सब हो गए इसके एंटोनिम। क्या क्या वर्ड पढ़े हमने? आउटरेज, आउटरेज मतलब एंगर वाला रिएक्शन होना, एग्जेम्प्ट यानी छूट दे देना, माफ कर देना, रिलीज कर देना, एम्ब्रेस हक कर लेना, कैरेस, क्लिंच, ये सब इसके हमने सिनोनिम पढ़े थे। नेक्स्ट वर्ड है प्रोवोक। प्रोवोक मतलब भड़काना, है ना। बिग बॉस के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोवोक सुना होगा आपने, ठीक है, बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, बिग बॉस में ही सबसे ज़्यादा प्रोवोक का यूज़ हुआ है। प्रोवोक यानी भड़काना। तो सिनोनिम क्या क्या हो गए? इन्फ्लेम, इंसाइट, एजिटेट, एग्रेवेट, ये सब इसके सिनोनिम हो गए। एंटोनिम हो गए पैसिफाई, कंफर्ट, डिसुएड, प्लेकेट, ये सब इसके एंटोनिम हो गए। पैसिफाई हम कहीं पे पढ़े थे, एले अले ले ले करके अपने बाबू को शांत करा रहे थे, तो पैसिफाई करना, ठीक। क्या वर्ड पढ़े कुछ हमने? ऑस्टेंटेशन, शो ऑफ करना, फ्रुजैलिटी, कंजूस, इकोनॉमिकल, आउटरेज, एंगर वाला रिएक्शन। नेक्स्ट स्पेलिंग है राइटियस। राइटियस, राइटियस का मतलब होता है ऑनेस्ट पर्सन, है ना, वेरी ऑनेस्ट पर्सन। राइट से हम याद कर सकते हैं राइटियस। राइट पर्सन कौन होता है? जो ईमानदार होता है, सच बोलता है हमेशा, ईमानदार होता है, ठीक है। तो राइट से हम राइटियस कर लेंगे। और कौन होता है राइट पर्सन? जो ईमानदार होता है और सच बोलता है, ठीक है। जैसे गांधी जी, सब जानते हो कितने ऑनेस्ट पर्सन थे, है ना। ओके, इसके सिनोनिम हो गए virtuous, honest, upright, just. Just का मतलब भी यही होता है, फेयर। ये वर्ड हम और जब अपन सिनोनिम करेंगे अगली क्लास में वहाँ पर पढ़ेंगे। और एंटोनिम हो गए अनजस्ट, इमॉर्टल, अनप्रिंसिपल्ड, अनफेयर, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। जस्ट का अपोजिट होगा अनजस्ट, ये भी इसके एंटोनिम में आप ऐड कर सकते हो। प्रोवोक, प्रोवोक यानी भड़काना, ऑस्टेंटेशन यानी show off, display, outrage, anger, anger होना, गुस्सा होना। रिमोट, रिमोट का मतलब होता है दूर। टीवी वाला रिमोट जो होता है दूर से भी काम करता है ना, तभी तो आप दूर पड़े पड़े सब एसी ऑन कर देते हो, टीवी ऑन कर देते हो, है ना। रिमोट का मतलब दूर, जो दूर से भी काम करता है, ठीक है। तो रिमोट का मतलब हो गया फार। इसके कुछ सिनोनिम क्या हो गए? इनएक्सेसिबल, फार्दर, डिस्टेंट, स्लाइट, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। और एंटोनिम की बात करूँ तो adjoining, adjacent, proximate, contiguous. Adjacent हमने पढ़ा था, सेंट लगाते हैं सब आपके पास पास आते हैं, एडजेसेंट, है ना, शाहरुख खान की फोटो थी उसमें। तो एडजेसेंट का मतलब होता है पास होना।
राइटियस, राइटियस का राइट पर्सन ऑनेस्ट, ऑस्टेंटेशन, ऑस्टेंटेशन का मतलब show off, frugality, economical, outrage, outrage मतलब गुस्से वाला रिएक्शन आना। कैलस, कैलस का मतलब होता है हार्टलेस। क्या होता है? हार्टलेस होना, बिना फीलिंग का। अब देखो कैसे याद कर सकते हैं, कैलस को हम कलेश से याद करेंगे। कैसे? कलेश से। तो किसी के घर में अक्षरा जैसी बहू आ जाए तो सब कहते हैं वाह वाह कितनी बढ़िया बहू आ गई, और वही हिना खान आ जाए तो क्या बोलेंगे, कलेशी बहू आ गई, कलेशी आ गई। तो कलेश से भी कोई फीलिंग ही नहीं है, घर में कलेश ही कलेश करती रहती है। हार्टलेस, ऐसे याद कर सकते हैं। इसके सिनोनिम हो गए ऑब्ड्यूरेट, अनफीलिंग, बिना फीलिंग के, हार्टलेस, इनडिफरेंट, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। और एंटोनिम के हो गए कंपैशनेट, टेंडर, काइंड, इसका सिनोनिम एक हो सकता है अनकाइंड, सिंपथेटिक, सिंपथेटिक, ये हो गए इसके एंटोनिम। ओके, तो और क्या वर्ड पढ़े हमने? राइटियस, राइटियस पर्सन था ऑनेस्ट, ऑस्टेंटेशन यानी शो ऑफ, एडहेरेंट यानी फॉलोवर। नेक्स्ट स्पेलिंग है फ्रेगमेंट्स। फ्रेगमेंट्स यानी टुकड़े, है ना। फ्रेगमेंट को हम सेगमेंट से कनेक्ट कर सकते हैं। सेगमेंट्स होते हैं ना, टुकड़े टुकड़े, सेगमेंट्स होना, सेक्शंस में कोई चीज़ होना, तो फ्रेगमेंट सेगमेंट जैसा साउंड कर रहा है तो वहाँ से हम याद कर सकते हैं सेगमेंट से फ्रेगमेंट। स्क्रैप्स, रेजिड्यू मतलब फालतू जो आइटम पड़े रहते हैं वो होते हैं स्क्रैप्स। रेजिड्यू यानी बचा हुआ, सेगमेंट, सेक्शन, ये आपको मैंने बता ही दिए। और एंटोनिम हो गए टोटल, पूरा का पूरा, एंटायर, ग्रोस, एग्रीगेट, ये सब हो गए इसके एंटोनिम। तो क्या वर्ड पढ़ लिया? फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट मतलब टुकड़े। कैलस, कैलस मतलब कलेश से याद किया था, हार्टलेस, लेसिट्यूड लस्सी से याद किया था, आई एम टायर्ड, आउटरेज यानी गुस्से वाला रिएक्शन आना। कोमोशन, कोमोशन का मतलब होता है बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस या फिर बहुत डिस्टर्ब जो वॉइस होती है वो होती है कोमोशन। तो देखो इसको कैसे याद कर सकते हैं, मोशन से। बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में अगर मोशन हो जाएगा तो वो डिस्टर्बिंग हो जाती है ना चीज़, बहुत ज़्यादा मोशन हो जाना, जैसे कि बहुत स्पीड में गाड़ी चल रही है, बहुत मोशन में चल रही है तो वो ख़राब हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी, है ना। तो इस तरीके से याद कर सकते हैं, मोशन से हम रिलेट कर सकते हैं कोमोशन, जिसका मतलब होता है disturbance. To cause a commotion is to be loud and disturbing to other. बहुत शोर भी करेगी, पंखा बहुत ज़्यादा ज़्यादा मोशन में घूमने लग जाए, जितना मोशन में घूमना चाहिए उससे तो बहुत आवाज़ करने लग जाए, तो वैसे याद कर सकते हैं। इसका, इसके सिनोनिम हो गए टर्मोइल, डिस्टर्बेंस, एजिटेशन, एक्साइटमेंट, ये सब हो गए सिनोनिम। और एंटोनिम हो गए ट्रैंक्विलिटी, ट्रैंक्विलिटी मतलब शांत, ठीक है। स्टिलनेस, क्वाइटनेस, क्वाइट यानी चुप, काम यानी भी शांत, ये सब हो गए इसके एंटोनिम। क्या क्या वर्ड थे? फ्रेगमेंट्स, फ्रेगमेंट्स मतलब स्क्रैप्स, कैलस, हार्टलेस या बिना हार्ट के, अनकाइंड निर्दयी, फ्रुजैलिटी यानी कंजूस आदमी। Okay, last word accumulation. Accumulation मैंने आपको बताया था मास के अंदर कि मास अमाउंट में कोई चीज़ गैदर कर रहे हैं, वहाँ हमने इसके सिनोनिम में पढ़ा था अक्यूमुलेशन, अक्यूमुलेट करना, इकट्ठा करना, ठीक है। तो क्या हो गया इसके सिनोनिम? स्टोर करना, अमास करना, प्रिजर्वेशन, कंजर्वेशन, ये सब हो गए इसके सिनोनिम। एंटोनिम इसके हो गए स्कैटरिंग यानी फैला देना, इकट्ठा करना हो गया गैदर करना, यहाँ पर स्कैटर कर देना, डिसिपेशन कर देना, सेपरेशन करना, डिवीजन करना, ये सब हो गया इसके एंटोनिम। ओके, तो क्या वर्ड था? अक्यूमुलेशन। अक्यूमुलेशन मतलब इकट्ठा करना। कोमोशन, बहुत मोशन हो गया तो डिस्टर्ब। फ्रेगमेंट्स, फ्रेगमेंट्स यानी टुकड़े। लेसिट्यूड यानी I am tired, ठीक है, तो टायर्डनेस हो गया। ओके, तो चलो फटाक से रिवाइज कर लेते हैं हम। तो कोमोशन, कोमोशन का मतलब अभी पढ़ के आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा मोशन हो गया, डिस्टर्बेंस। अक्यूमुलेशन यानी गैदर करना, इकट्ठा करना, फ्रेगमेंट्स टुकड़े, अडहेरेंट धीरज, फॉलोवर, कैलस, कैलस कलेश से याद किया, हार्टलेस ये भी आ गया। रिमोट, रिमोट दूर रखा हुआ है तो दूर, दूर से भी चल जाता है ना, तो रिमोट का मतलब हो गया दूर। राइटियस, राइट पर्सन कौन है? जो ईमानदार है। प्रोवोक यानी भड़काना। ऑस्टेंटेशन, प्रेजेंटेशन जैसा होता है, शो ऑफ करना, अपनी, अपनी, अपना प्रेजेंटेशन करना है ना, प्रेजेंट करना अपने, अपने पैसों का। आउटरीच, आउटरीच यानी गुस्से वाला रिएक्शन होना। एग्जेम्प्ट यानी रिलीज कर देना। ल्यूर आपको पता है अट्रैक्ट करना। फ्रुजैलिटी, फ्रुजैलिटी मतलब हमने पढ़ा था कंजूस। फ्लुएंट, फास्ट। डिग्रेडेशन, डिग्रेड करना, डिसऑनर कर देना। फ्लरिश, फ्लावर्स कैसे होते हैं, फलते फूलते हैं अच्छे से, तो फ्लरिश। कॉन्शियस यानी अवेयर रहना, जागरूक। कोमोशन, बहुत ज़्यादा मोशन तो डिस्टर्ब। डिराइड, राइड, लड़कियां राइड करती तो सब मजाक उड़ाते तो मजाक उड़ाना। कैविटी, कैविटी यानी होल, होल होना। इनक्यूजिटिव, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछते हैं क्योंकि वो कोई भी क्वेश्चन ज़्यादा क्यों पूछते हैं, क्योंकि क्यूरियस रहते हैं, जागरूक रहते हैं। मोमेंटस, मोमेंटस यानी इम्पॉर्टेंट इवेंट। एम्ब्रेस, ब्रेसलेट को चिपका के रखते हो ना, गोल्ड ब्रेसलेट को, वैसे हो गया। कैविटी, कैविटी मतलब होल। और फोर रनर, फोर रनर हमने पढ़ा था एंसेस्टर, हमारे पूर्वज। ओके, तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। आई होप आपको पसंद आई होगी क्लास, और आपको इतनी देर तक वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू। तो बने रहिए हमारे साथ, हम रोज़ इसी तरीके की नई अपडेट के साथ आपको मिलते रहेंगे नए वीडियो के साथ। तो thank you for watching our video, और आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.